हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC GD Constable 2024 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। आज 29 फरवरी 2024 को हम 4th shift का एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। इससे पहले हम आपको फर्स्ट, सेकंड और 3rd shift के एनालिसिस वीडियो दे चुके हैं। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो आप सभी प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट कर लीजिएगा, सारी वीडियोस आपको व्यवस्थित रूप से मिल जाएगी। और इन वीडियोस की पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इन दोनों के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्लियर है? देखिए गाइज, आज हमें काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चंस आज भी मिल चुके हैं शिफ्ट में भी। आयुष मिश्री जी जो कि नालंदा से हैं, सचिन कुमार पटेल जी जो कि बिहार से हैं, इसके अलावा कौशलेश व्यास जी जो कि भोपाल से हैं, नीलेश जी, राहुल चंदेल जी जो कि सोनकच्छ एमपी से हैं और विक्रम सिंह जी, इन सभी ने काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चंस बताए। यहाँ तक कि पूरे के पूरे क्वेश्चंस एग्जैक्ट 100% ऑथेंटिक क्वेश्चंस इनके द्वारा बता दिए गए, जो इस वीडियो में हम डिटेल यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सो आपका भी आगे आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप भी इसी तरह से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जो पूछे जाएँ वो हमें बता सकते हैं और आपको 100% एक्यूरेट एनालिसिस यहाँ पर मिल जाएगा। बस शर्त है आपको पूरे क्वेश्चंस एग्जाम सेंटर से निकलने के तुरंत बाद हमें बताना होगा, उसके बाद में हम आपको सटीक एनालिसिस दे पाएंगे। क्लियर है? तो आप सभी जरूर जरूर से जब भी आपका एग्जाम हो, जिस भी दिन जिस भी शिफ्ट में, जरूर से बताइएगा। तो आइए गाइज स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर दीजिएगा। साथ ही जिन लोगों ने वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। जीके जीएस करंट अफेयर से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, कत्थक सम्राट किसे कहा जाता है? कत्थक सम्राट जो कहा जाता है बिरजू महाराज को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। पंडित ब्रजमोहन नाथ मिश्र महाराज या फिर बिरजू महाराज, तो इनका ही नाम है बिरजू महाराज से क्वेश्चन बन रहे हैं, आपको पता ही है जिस दिन से एग्जाम स्टार्ट हुई है उसी दिन से। बिरजू महाराज से क्वेश्चन अगर बने कि बिरजू महाराज को और किस नाम से जाना जाता है तो इनका जो कत्थक सम्राट कहा जाता है। इसके अलावा इनका पूरा नाम पूछा जाए तो पंडित ब्रजमोहन नाथ मिश्र महाराज, इनका पूरा नाम है बिरजू महाराज का। कत्थक नृत्य के रूप के स्वामी ये हैं, कत्थक नृत्य रूप के स्वामी हैं, ध्यान रखिएगा। कत्थक सम्राट इसलिए इनको कहा जाता है। वह लखनऊ के कालका बिंदादीन घराने से ताल्लुक रखते हैं। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी आपका पूछा जा चुका है, किस घराने से इनका संबंध है। तो घराना जो है ये इसके प्रमुख प्रतिपादक यही थे। क्लियर है? बिरजू महाराज। बिरजू महाराज एक प्रसिद्ध कत्थक नृत्य परिवार में पैदा हुए थे। देश की सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण 1986 सहित प्रदर्शन कला में उनके योगदान के लिए उन्हें कई सारे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि सीवीसी के अध्यक्ष कौन है या आयुक्त कौन है, इस तरह से क्वेश्चन है आपका। तो श्री प्रवीण कुमार श्रीवास्तव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सतर्कता आयुक्त की यहाँ पर बात की जा रही है तो ये कौन है? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव बने हैं, ध्यान रखिएगा। भारत सरकार ने 28 दिसंबर 2022 को सतर्कता आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी नियुक्त किया है। सीवीसी के मौजूदा प्रमुख थे सुरेश एन पटेल।
ये जो है 24 दिसंबर 2022 को इन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया। उनके बाद में प्रवीण कुमार श्रीवास्तव असम मेघालय कैडर के उन्नीस सौ अठासी बैच के सेवानिवृत्त भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी हैं, तो इनको जो है सीवीसी बनाया गया है, ध्यान रखिएगा। 31 जनवरी 2022 को सेवानिवृत्त ये हुए थे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, सुल्तान जोहर कप 2023 किसने जीता? तो ये जर्मनी के द्वारा जीता गया। फाइनल मैच में जर्मनी पेनल्टी शूटआउट ने ऑस्ट्रेलिया को तीन एक हराकर स्वर्ण जो पदक है यह हासिल करते हुए ग्यारहवें सुल्तान जोहर कप को चैंपियन बनाए। तो ग्यारहवें सुल्तान जोहर कप का जो चैंपियन बना है जर्मनी बनाए। भारत को सेमीफाइनल में जर्मनी के हाथों करारी हार का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने वापसी करते हुए कांस्य पदक हासिल किया था। तो याद रखिएगा भारत को इसमें कांस्य पदक मिला। जूनियर भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने मलेशिया के जोहोर में सुल्तान जोहर कप 2023 में कांस्य पदक अपने नाम किया है, तो ये आप जरूर से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हैंडबॉल। हैंडबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? इससे पहले वाली जो शिफ्ट थी 3rd shift, उसमें भी हैंडबॉल क्वेश्चन बना था, कितने टाइम का होता है हैंडबॉल जो खेल रहा है वो, और इसमें बेसिकली बना है कि हैंडबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो सात खिलाड़ी होते हैं। हैंडबॉल एक टीम खेल है जिसमें सात खिलाड़ी की दो टीमें आपस में खेलती हैं, और उसी क्वेश्चन में हमने इसके बारे में सारी डिटेल बता दी थी, जिन लोगों ने देखा होगा वो आसानी से क्लिक करके आए होंगे। हैंडबॉल एक टीम खेल है जिसमें सात खिलाड़ी की दो टीमें आपस में खेलती हैं। खिलाड़ियों का उद्देश्य विरोधी टीम के गोल में बॉल फेंकना होता है। सात खिलाड़ियों में से छह आपस में बॉल करते हुए विरोधी टीम के गोले की तरफ बढ़ते हैं, जबकि बचा हुआ खिलाड़ी गोलकीपर या गोल रक्षक की भूमिका अदा करता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, भारत का भारत एक राज्यों का संघ है, कौन से अनुच्छेद में ये मेंशन है? तो अनुच्छेद एक ये कहता है, ध्यान रखिएगा, संविधान का अनुच्छेद एक, संविधान के अनुच्छेद एक में कहा गया है कि इंडिया यानी कि भारत राज्यों का एक संघ होगा। तो ये अनुच्छेद एक में कहा गया है। भारत का क्षेत्र इसमें शामिल होगा, राज्यों के क्षेत्र, केंद्र शासित प्रदेश और भविष्य में प्राप्त किए जा सकने वाला क्षेत्र जो होगा इसमें शामिल होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक भारत को राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है। यह संसदीय प्रणाली की सरकार वाला एक स्वतंत्र संप्रभुता संपन्न समाजवादी लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, जनगणना कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आती है? तो ये गृह मंत्रालय के जन अंतर्गत आती है जनगणना। भारत में गृह मंत्रालय भारत में जनगणना कार्यों की देखरेख करता है। प्रत्येक दस वर्षों में एक बार आयोजित की जाती है ये, और वे यहाँ विश्व में अपनी तरह की सबसे बड़ी कवायद है। जनगणना गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में के तहत भारत के रजिस्टर जनरल महापंजीयक और जनगणना आयुक्त द्वारा आयोजित की जाती है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ इक्यासी की जनगणना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू सी प्लोडेन ये थे उस टाइम पर जनगणना आयुक्त, ध्यान रखिएगा। क्लियर है, भारत के जनगणना आयुक्त कौन थे अठारह सौ इक्यासी में? इनका नाम है डब्ल्यू सी प्लोडेन, और ये आपको ऑप्शन में मिला था तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि अठारह सौ इक्यासी की जो जनगणना हुई थी इन्हीं की अध्यक्षता में की गई थी। पहली समकालीन जनगणना, पहली समकालीन जनगणना ब्रिटिश शासन के तहत 17 फरवरी अठारह सौ इक्यासी को डब्ल्यू सी प्लाडेन भारत के जनगणना आयुक्त थे उस टाइम पर, इनके द्वारा की गई थी। तब से हर 10 साल में एक बार निर्बाध रूप से जनगणना की जाती रही है। प्रथम जनगणना अठारह सौ इक्यासी में इसने ब्रिटिश भारत के इसने ब्रिटिश भारत के पूरे महाद्वीप कश्मीर, फ्रांसीसी, पुर्तगाली उपनिवेश को छोड़कर की जनसंख्या, आर्थिक और सामाजिक विशेषताओं के वर्गीकरण पर मुख्य जोर दिया था। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है वो इस तरह से है कि वर्ष 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये बर्मिंघम में हुआ था, ध्यान रखिएगा। 2022 राष्ट्रमंडल खेल आधिकारिक तौर पर ये जो है कौन से थे? तो ये बाईसवें थे, बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल थे। तो बाईसवें राष्ट्रमंडल खेलों के रूप में इनको जाना जाता है। 2022 में बर्मिंघम इंग्लैंड में ये बेसिकली आयोजित किए गए। 2000 राष्ट्रमंडल खेल जो 2022 है ये खेल लंदन 1934 में और ग्रैंड मैनचेस्टर 2002 के बाद इंग्लैंड में आयोजित होने वाले तीसरे राष्ट्रमंडल खेल है। 2022 राष्ट्रमंडल खेलों का आदर्श वाक्य सभी के लिए खेल है और 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में बहत्तर राष्ट्रमंडल देशों के भाग लेने की उम्मीद है, यानी कि उन्होंने भाग लिया था, है ना। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? इससे पहले हम 3rd shift में भी आपको पहली पंचवर्षीय योजना कवर करवा चुके हैं, उससे क्वेश्चन बना था कि इसकी अवधि क्या थी। तो ये अवधि सारी पंचवर्षीय योजना की याद कर लीजिएगा, पूरी बारह पंचवर्षीय योजना की। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की भी पूछी है आपसे कि कौन सी क्या अवधि थी, 2012 से 17 लास्ट पंचवर्षीय योजना कौन सी थी, इससे भी क्वेश्चन बन चुका है। तो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस तरह के बन रहे हैं जो काफ़ी ईजी है। अगर आप इनको गलत कर देंगे तो आपको थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि सरल ईजी क्वेश्चंस को ही आप गलत कर देंगे तो उसमें आपको दिक्कत होगी, है ना। तो इन सभी क्वेश्चंस को हम आपको बार बार इसीलिए बता रहे हैं और ये जो डिटेल कवर करवा रहे हैं आपके लिए इसीलिए लेकर आ रहे हैं, है ना। इतनी ज़्यादा मेहनत से हम आपको एक एक पॉइंट सेलेक्टेड दे रहे हैं और जो सीधा सीधा आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, लगातार क्वेश्चंस हमारे बन रहे हैं जो हम ऑलरेडी आपको सारे के सारे बता रहे हैं। तो दसवीं पंचवर्षीय योजना की जो अवधि थी ये थी 2002 से 2007, ध्यान रखिएगा। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू की गई थी, तब से भारत में बारह पंचवर्षीय योजनाएं आई थी। अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह के नेतृत्व में दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 7 तक चली थी। दसवीं पंचवर्षीय जो योजना थी इसके कुछ मुख्य उद्देश्य भी थे, जैसे कि इस योजना का लक्ष्य अगले 10 वर्षों में भारत की प्रति व्यक्ति आयु को दुगना करना था। इसका लक्ष्य था 2012 तक गरीबी अनुपात को 15% तक कम करना और इसका विकास लक्ष्य था 8% का, लेकिन इसने केवल 7.6% जो वृद्धि दर है यही हासिल कर सकी। अद्वितीय उद्देश्यों के में से एक लिंग आधारित भेदभाव को कम करना था और इसमें महिलाओं को प्रशिक्षण, रोजगार के अवसर प्रदान करने को भी महत्व दिया गया था। तो ये सारे उद्देश्य के साथ में इस योजना को लॉन्च किया गया था। कौन सी योजना थी ये? दसवीं पंचवर्षीय योजना। अगला जो क्वेश्चन है हमारी स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर दस, दसवां, पंडित रविशंकर वंदे हसन विलायत खान, इनका संबंध किससे? इस तरह से क्वेश्चन आपको बनाता। तो सितार वादक ये सभी ध्यान रखिएगा। पंडित रविशंकर एक भारतीय सितार वादक और संगीतकार हैं। क्लियर है। बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में उत्तर भारतीय शास्त्रीय संगीत के सबसे प्रसिद्ध प्रतिपादक ये बन गए और पंडित रविशंकर को उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न पुरस्कार दिया गया।
वंदे हसन ये भी एक सितार वादक हैं। इसके अलावा उस्ताद विलायत खां ये एक भारतीय शास्त्रीय सितार वादक थे। विलायत खां का पिचहत्तर वर्ष की आयु में तेरह मार्च 2004 को मुंबई भारत में निधन हो गया। तो ये जो तीनों हैं इनका तीनों का संबंध सितार से है, इसलिए क्वेश्चन आपका पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, सुकन्या समृद्धि योजना किससे संबंधित है? तो बालिकाओं से संबंधित है, इसका योजना का संबंध बालिकाओं से है। बाकी ऑप्शंस में आपको क्या मिला था उसके अकॉर्डिंग भी डिपेंड करता है। तो सुकन्या समृद्धि योजना एस एस वाई, इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा देश की बालिकाओं के लिए शुरू किया गया है। तो बालिकाओं से संबंधित इसका, और इस योजना के तहत अभिभावक अपनी बेटी के उज्जवल भविष्य के लिए बचत खाता खोल सकते हैं। बेटियों के भविष्य में पढ़ाई, उच्च शिक्षा और शादी, है ना, इसमें होने वाले खर्चों को पूरा करने के लिए शुरू किया गया ताकि माता पिता अपने बेटियों के भविष्य की चिंता से मुक्त होकर अपना उनका पालन पोषण अच्छे से कर सके। सारी चीजें याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, प्रथम कन्या स्कूल किसने खुलवाया था या प्रथम बालिका विद्यालय के संस्थापक कौन थे? सही जवाब हो जाएगा सावित्रीबाई फुले। सावित्रीबाई फुले भारत के पहले बालिका महाविद्यालय या विद्यालय की पहली प्रिंसिपल और पहले किसान स्कूल की संस्थापक ये थी। महारा महात्मा ज्योतिराव को महाराष्ट्र और भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन में एक सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में माना जाता है और उनको महिलाओं और दलित जातियों का शिक्षित करने के प्रयासों के लिए इनको जाना जाता है सावित्रीबाई फुले को। तो याद रखिएगा, सारी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं और यहीं से क्वेश्चंस आपके उठ उठ के आ रहे हैं, तो आप इन डिटेल को भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में कुल उत्पाद में से बचा हुआ जो स्टॉक होता है उसको क्या कहते हैं? समापन स्टॉक बेसिकली कहा जाता है। देखिए समापन जो स्टॉक हो इसको बिना बिके माल की वहाँ मात्रा होती है, यानी कि ये जो माल है कुल उत्पाद हुआ है बट ये बचा हुआ है, बचा हुआ है जो बिकने के बाद में जो बचा हुआ है वही माल है ये। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन है कि कुल उत्पाद में से बचा हुआ स्टॉक है ना, बचा हुआ स्टॉक क्या है, तो ये समापन स्टॉक होता है। यहाँ पर भी मेंशन है समापन स्टॉक को बिना बिके माल की वहाँ मात्रा कहा जाता है, है ना, बिना बिके यानी बिका हुआ नहीं है, ये बचा हुआ है जो किसी निश्चित तिथि पर व्यवसाय के पास रहती है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो यह कहा जा सकता है कि ये वे इन्वेंट्री है जो व्यवसाय में है और बेचे जाने की प्रतीक्षा कर रही है, यानी कि अभी बिका नहीं हुआ है, अभी स्टॉक में है और अभी बिके जाने की प्रतीक्षा कर रही है। इन्वेंटरी में वे उत्पाद शामिल होते हैं जो पहले से ही संसाधित या संसाधित होने की प्रक्रिया में है। लेखांकन के संदर्भ में इसमें कच्चा माल, प्रगति पर काम और तैयार माल शामिल होते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर है, भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाता है? एम एस स्वामीनाथन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन है भारत में। विश्व में नॉर्मन बोरलॉग है, ध्यान रखिएगा। वह एक भारतीय अनु अनुवांशिकीविद प्रशासक है जिन्होंने भारत की हरित क्रांति में भूमिका के लिए जाना जाता है। स्पेशली भारत में गेहूं के एच why we को शुरू करने में उनकी भूमिका के लिए उन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। और वहाँ M S Swaminathan research foundation के संस्थापक हैं। उनकी बताई गई दृष्टि दुनिया को भूख और गरीबी से मुक्त बनाना है।
देखिए उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ उनासी तक भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक भी है रहे एम एस स्वामीनाथन। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन इस तरह से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया मुक्ति मिशन का शुभारंभ कहाँ से किया? तो इन्होंने शहडोल मध्य प्रदेश से किया, ध्यान रखिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मध्य प्रदेश के शहडोल में राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन दो हज़ार सैंतालीस का उद्घाटन किया है। इस मिशन का उद्देश्य क्या है? तो सिकल सेल रोग से उत्पन्न चुनौतियों से निपटना। विशेष रूप से भारत में आदिवासी आबादी के बीच पीएम मोदी ने एक पोर्टल का भी अनावरण किया और विभिन्न निगरानी मॉड्यूल के साथ रोग प्रबंधन के लिए दिशा निर्देश भी जारी इसके साथ में किए गए। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन सा पी ब्लॉक का तत्व है? तो halogen, chalcogen, noble gas, oxygen, nitrogen, carbon, sulphur, ये सभी जो है पी ब्लॉक गैसेज के अलावा और भी कई सारे हैं। पी ब्लॉक की बात करें तो पी ब्लॉक के तत्व उन तत्वों के परमाणु जिनके बाहरी कोश से अंतिम इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में प्रवेश करता है, पी ब्लॉक के तत्वों कहलाते हैं। तो ये सारे पी ब्लॉक है, इसके अलावा और भी हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये गोवा में मनाया जाता है। विदेश मंत्रालय, भारतीय संस्कृति संबंध परिषद और गोवा सरकार के साथ में साझेदारी में तीन से छह दिसंबर 2022 तक गोवा में अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव का आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और टोरंटो की राजधानी किसकी राजधानी है, इस तरह से आपको बताना है, है ना। टोरंटो किसकी राजधानी है? तो कैनेडियन प्रांत ओंटेरियो की राजधानी है, ध्यान रखिएगा। टोरंटो जो है कैनेडियन प्रांत ओंटेरियो की राजधानी है। 2016 में सत्ताईस लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर की आबादी के साथ ये कनाडा का सबसे आबाद शहर है और उत्तरी अमेरिका या उत्तर अमेरिका का चौथा सबसे आबाद शहर ये माना जाता है टोरंटो। अगला क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त के शासनकाल के दौरान संधि विग्रहिक का अर्थ क्या है? तो संधि विग्रहिक का जो अर्थ है यह है युद्ध तथा शांति मंत्री। देखिए यहाँ पर जो वर्ड आपको दिख रहे हैं ये समुद्रगुप्त के शासन के दौरान की बात की जा रही है। मुद्रगुप्त के शासनकाल के दौरान, यानी कि समुद्रगुप्त ये है, है ना, समुद्रगुप्त के शासन के दौरान संधि विग्रह का अर्थ युद्ध तथा शांति मंत्री था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सबसे अधिक है? पुडुचेरी करेक्ट आंसर रहेगा। पुडुचेरी में प्रति 1000 पुरुषों पर एक हजार सैंतीस महिलाओं का उच्चतम लिंगानुपात है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में प्रति 1000 पुरुषों पर 943 ही महिलाएं पाई गई हैं। पुडुचेरी उन्नीस सौ चौवन तक भारत के में फ्रांसीसी औपनिवेशिक बस्ती थी, जो अब दक्षिण पूर्वी तमिलनाडु राज्य से घिरा एक केंद्र शासित प्रदेश है। पांडिचेरी अरबिंदो आश्रम का पर्याय है, जिसकी स्थापना 1926 में श्री अरबिंदो और मीरा अल्फासा ने की थी।
तो यहाँ पर गाइज हम बीसों के बीसों क्वेश्चन एज इट इज आपको कवर करवा चुके हैं, जो हमें बच्चों ने सीधे सीधे भेजे हैं। जहाँ तक कि आपको जितने भी क्वेश्चंस बताए सारे विथ आंसर के साथ में भी हर एक चीज़ें हमने डिटेल में बताई है, ताकि आगे से क्वेश्चन बने तो आप हंड्रेड परसेंट उसको क्लिक कर पाएँ, है ना। ये हमारी टेस्ट सीरीज अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपका भी आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर से अपडेट करवा दें। हिंदी की बात करें गाइस, हिंदी में पहला क्वेश्चन बना है अनुकूल शब्द का विलोम तो प्रतिकूल हो जाएगा। खूंटी के पर्यायवाची तो ये मेख हो जाएगा, टंगनी कील ये खूंटी का पर्यायवाची है। खाट का पर्यायवाची तो खटिया हो जाएगा, चारपाई हो जाएगा, मंजा मंजी चारपाई, मंझा, इसके अलावा पलंग पर्यंक बेड माचा ये सारे जो है खाट के पर्यायवाची हैं। व्यक्ति के अंदर ताड़ने वाला क्या कहलाता है, इस तरह से क्वेश्चन आपका बना था। उठ का उठ का तत्सम आपसे पूछा है, उत्तिष्ठ हो जाएगा। उठाना का तत्सम आपसे क्या होता है, उत्थान हो जाएगा। गजानन का पर्यायवाची पूछा है तो विनायक, विघ्नहर्ता, गणपति, गजानन ये सारे गजानन के पर्यायवाची हैं। इसके अलावा मेले से संबंधित एक गद्यांश आया था जिसमें पांच क्वेश्चन आपके बने थे। वाक्य शुद्ध वाले भी क्वेश्चंस आपके बने, दो क्वेश्चंस बने। एक पूछा था मतलब को शुद्ध करें तो क्या होगा, किस तरह से लिखा जाएगा, ये इस तरह से लिखा जाएगा मतलब। मलतब है ये, आपने ध्यान से नहीं पढ़ा इसको, मतलब नहीं है, मलतब है ये, इसको शुद्ध करेंगे तो मतलब हो जाएगा। अवश्य को शुद्ध करें तो क्या होगा, अवश्य हो जाएगा, है ना। इस तरह से ये शुद्ध ये रहेगा आपका, और ये एरर इनमें अशुद्ध वाक्य तो उसको शुद्ध आपको करना है। ये दो इस तरह से बने थे। बाकी विलोम से दो क्वेश्चंस बने, लोकोक्ति से बने, तद्भव तत्सम से दो क्वेश्चन बने, अनेकार्थी से एक बना, रिक्त स्थान से क्वेश्चन बना, है ना। और पर्यायवाची से तीन क्वेश्चंस बने, मुहावरे से दो क्वेश्चन बने हैं। तो इन सभी को आप अच्छे से कवर करिएगा, सारे सारे टॉपिक आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं लगातार। मैथ्स में बात करेगा इस तो औसत से दो क्वेश्चन पूछे गए, एस आई सी आई से दो क्वेश्चन बने, नंबर सिस्टम से तीन क्वेश्चन है, सरलीकरण से दो क्वेश्चन है, मेंसुरेशन टू डी थ्री डी से दो क्वेश्चन है आपके, प्रतिशत से दो क्वेश्चन है, लाभ हानि से तीन क्वेश्चन है, समय कार्य से दो क्वेश्चन है आपके, रेलगाड़ी से एक क्वेश्चन है, चाल दूरी से एक क्वेश्चन पूछा गया, है ना। इसके अलावा L C M S C F से एक क्वेश्चन है, अनुपात से एक क्वेश्चन है, आयु से एक क्वेश्चन है और विभाजित वाले क्वेश्चन भी हो रहे हैं। रीजनिंग में सिटिंग अरेंजमेंट से दो क्वेश्चन है, पजल से दो क्वेश्चन है, कोडिंग डिकोडिंग से तीन क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन से एक क्वेश्चन है आपका, पेपर कटिंग से एक क्वेश्चन है, मिरर इमेज से एक क्वेश्चन है, दिशा निर्देशन से एक क्वेश्चन है, पाँच से एक क्वेश्चन पूछा गया, अल्फाबेट सीरीज से एक क्वेश्चन है, कथन निष्कर्ष से एक क्वेश्चन है, आकृति से दो क्वेश्चन है, लुप्त संख्या से एक है और नंबर सीरीज से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस हिसाब से आपके एग्जाम में मैथ्स, हिंदी, जीके, रीजनिंग जो भी चारों सब्जेक्ट आपके एग्जाम में पूछे गए सारे का हमने ओवरव्यू आपको दे दिया कि इस तरह से आज का फोर्थ शिफ्ट में आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बने थे। यहाँ तक कि पूरा डिटेल में आपको बता दिया है ताकि आगे भी आप प्रिपेयर रहें इन चीज़ों को देखकर कि आगे आपको इसी तरह का पैटर्न मिलने वाला है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको हमने अपडेट कर दी है। आप इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिएगा और इस वीडियो को आप जरूर से देखकर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा कैसा नहीं लगा, कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो के पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम को और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।